नमस्कार, खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ जितेंद्र जैन। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा तरीन खबरों पर।
आमला बुधवार नगर के रेलवे बांध साई मंदिर क्षेत्र स्थित हनुमान गौशाला परिसर में गौशाला समिति सदस्यों, गौ सेवकों एवं नगर के गणमान्य नागरिकों की गरिमा में उपस्थिति में प्रथम बार धूमधाम से गोपाअष्टमी का पर्व मनाया गया। समिति सदस्य मनोज कुमार वाधवा ने बताया, आदिकाल से चले आ रहे यह पर्व हमारी विस्तृत संस्कृति का प्रतिबिंब है, जिनमें ईश्वर के साथ साथ मनुष्यों और मूक पशुओं को भी विशेष स्थान दिया जाता रहा है। ऐसा ही एक पर्व है गोपाष्टमी। गोपाष्टमी का ये विशेष पर्व जिसे बुधवार जन सहयोग से बनी आमला की प्रथम गौशाला में धूमधाम से मनाया गया। कार्तिक शुक्ल की अष्टमी को गोपाष्टमी मनाने की कई भक्तें पुराणों में उल्लेखित है। पुराणों के अनुसार सात दिनों तक उंगली पर गोवर्धन धारण करने के बाद अष्टमी के दिन भगवान कृष्ण ने इंद्र का अभिमान तोड़ा था। एक और मान्यता के अनुसार इसी दिन भगवान कृष्ण प्रथम बार गौ माता को चराने गए थे। इस दिन गौ माता की पूजा का विशेष महत्व भी है। गौरतलब हो कि गौशाला परिवार के सदस्यों के साथ शहर के गणमान्य व्यक्तियों एवं गौ सेवकों ने श्री महावीर हनुमान गौशाला में सर्वप्रथम गौ माता की पूजा अर्चना की। इस अवसर पर सभी का एक मत से कहना था कि आज गौ भक्ति से ज्यादा गौ सेवा की आवश्यकता है। हमारी आस्था का केंद्र गौ माता आज जिस दुर्दशा का शिकार है, उससे ये बात साफ है कि अब गौ माता को रक्षा के साथ आश्रय की भी जरूरत है। इसी बात को अपना लक्ष्य मानते हुए श्री महावीर हनुमान गौशाला की कल्पना की गई थी। ये कल्पना अब साकार हो चुकी है एवं गौशाला का संचालन सुगमता व व्यवस्थित रूप से जारी है, पर गौशाला की भी अपनी बंदिशें हैं। यहाँ एक सीमित संख्या में गोवंश को आश्रय दिया जा सकता है और उतने गोवंश यहाँ अब आश्रय भी पा रहे हैं। अतः शहर में गलियों व सड़कों पर बैठे सैकड़ों गोवंश दुर्घटना का शिकार न हो, इसके लिए भी गौशाला परिवार प्रयासरत है। इसी क्रम में गोपाष्टमी के पावन दिन सदस्यों द्वारा इस हेतु संकल्प लिया गया कि शहर की सड़कों पर बैठने वाले सभी निराश्रित पशुओं के गले में रेडियम बेल्ट डाला जाएगा ताकि अंधेरे में बैठे पशु दुर्घटना का शिकार न बने। इसके लिए प्रयोग के तौर पर एक बेल्ट बुलवाकर उसे गोवंश पर पहनाया गया और अंधेरे में उस पर प्रकाश डाल परीक्षण भी किया गया। अब इसी महागौशाला परिवार ऐसे चार सौ बेल्ट बुलवाएगा एवं शहर के पशु प्रेमियों की सहायता से निराश्रित गोवंश को पहनाएगा। ज्ञात हो कि जन सहयोग से बनी आमला की पहली गौशाला में आश्रय पा रहे प्राय सभी गोवंश पशु प्रेमियों द्वारा रेस्क्यू किए गए या बीमार या चोटिल अवस्था में लाए हुए हैं। गोपाष्टमी के दिन इनके अतिरिक्त शहर के सभी निराश्रित गोवंश की सेवा पर सुरक्षा के लिए विशेष प्रयास करते रहने का संकल्प लिया गया। इस अवसर पर राजीव मदान, अनिल सोनी, तरुण माधनता, देवेंद्र राजपूत, मनोज वाधवा, राजेश चौकीकर, शैलेंद्र दुबे आदि उपस्थित रहे। अतिथि के रूप में पधारे श्री राजेश घई और बी के सूर्यवंशी परिवार सहित उपस्थित हुए। साथ ही आमला न्यायाधीश सनोडिया ने गौमाता की पूजा कर गौशाला के सेवा कार्यों को सराहा। गौ सेवा के सेवा कार्य में अग्रणी रहने वाली शहर की समिति बजरंग दल से छोटू राणे साहू और मसदकर भी उपस्थित थे। आमला से खबर Samay Jagat के लिए हरिप्रसाद गोहे की रिपोर्ट।
For latest news, subscribe to our channel and press the bell icon.